हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका होस्ट दोस्त आदर्श, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में जो री एवोल्यूशन रिजल्ट का अपडेट आया है उसके बारे में बात करेंगे और ग्रेड कार्ड का जो अपडेट आया है उसके बारे में बात करेंगे। और इस वीडियो के एंड में हम ये भी बात करेंगे वैसे स्टूडेंट जिन्होंने june 2021 में अपना एग्ज़ाम दिया था और एग्ज़ाम दिए हुए उनको 45 डेज से ज़्यादा हो गया है और उनका रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है और उनको अपना रिजल्ट जल्दी चाहिए सो that वो अदर जॉब में अप्लाई कर सके, तो उनको क्या करना होगा, तो वीडियो में बने रहिए। इग्नू के रिलेटिंग रिलेटेड आपको कोई भी डाउट होता है तो ये जो वीडियो है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा। उस वीडियो में मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है और फ़ोन जो है वो मैं ही पिक करता हूँ। तो जो, जो भी आपका डाउट होगा इग्नू के रिलेटेड उसको मैं फ़ोन कॉल के माध्यम से रिजॉल्व कर दूंगा। तो आप मुझे कॉल कर लीजिए, आपको कॉल करके मुझे अच्छा लगेगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखिए, आपको कुछ नहीं करना है, किसी भी वेब ब्राउजर में इग्नू का आपको ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेना है, ignou dot A C dot in. IGNOU ने एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है, उसमें बताया है कि जो last date for submission of online application for the post of technical manager और टेक्निकल असिस्टेंट, उसके फॉर्म को लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया है। आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं 1 नवंबर तक एक्सटेंड कर दिया है। तो जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने उसका स्टेटस आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि जो फॉर्म का लास्ट डेट है वो कब तक कर दिया गया है। जैसा कि आप लोग देखते हैं, देख रहे हैं कि 1 नवंबर तक इसको एक्सटेंड कर दिया है, तो आप अब 1 नवंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। तो जो स्टूडेंट छूट गए थे वो अप्लाई कर लीजिए। तो चलिए हम अगले नोटिफिकेशन के बारे में बात करते हैं जो इग्नू का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है। तो उसके लिए हमें बैक जाना पड़ेगा और इग्नू का जो होम पेज है उस पर जाना पड़ेगा। इग्नू के होम पेज में जाने के बाद यहाँ पर आपको मीनू दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये मेनू दिख जाएगा, यहाँ पर आपको टैप करना पड़ेगा। जैसे आप मेनू पर टैप कीजिएगा और यहाँ पे जाना होगा आपको स्टूडेंट सपोर्ट में। स्टूडेंट सपोर्ट में जाने के बाद रिजल्ट के सेक्शन में जाना होगा। तो जैसे ही आप रिजल्ट के सेक्शन पे जाइएगा तो इग्नू का रिजल्ट वाला पोर्टल आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। आपके सामने इग्नू का पोर्टल आ जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ पे जाना होगा, जो री एवोल्यूशन का सेक्शन है उस पर आपको टैप करना पड़ेगा। तो जैसे ही जो री एवोल्यूशन का सेक्शन है उस पर टैप कीजिएगा तो इग्नू के प्रीवियस ईयर के री एवोल्यूशन के जितने भी लिंक होते हैं वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि आप इग्नू के री एवोल्यूशन के पोर्टल पर आ गए हैं। तो यहाँ पर आपको जाना होगा, जो पहला लिंक दिया है री एवोल्यूशन दिसंबर 2020 न्यू, इस लिंक पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो आप इग्नू के री एवोल्यूशन वाले पोर्टल पर पहुंच जाइएगा। और यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं कि इग्नू ने स्टेटस को 20 अक्टूबर तक अपडेट कर दिया है। तो जिन स्टूडेंट ने दिसंबर 2020 में अपना एग्जाम दिया था और अपने मार्क्स से सेटिस्फाई नहीं थे और री एवोल्यूशन के लिए अप्लाई किया था, तो वो अपना पर्टिकुलर 9 और 10 डिजिट का इनरोलमेंट नंबर टाइप करके अपना रिजल्ट चेक कर लीजिए। अगर आपका री एवोल्यूशन का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए हम बात कर लेते हैं ग्रेड कार्ड की अपडेट के बारे में, क्योंकि आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है ग्रेड कार्ड, उसी के बेसिस पर आपका मार्कशीट बनता है। तो इग्नू ने उसको रिसेंट अपडेट किया है। इससे पहले जो लास्ट अपडेट था वो 14 अक्टूबर तक आया था और अभी इग्नू ने आठ दिन का और अपडेट करके इसको अपडेट किया है। तो चलिए वो आप कैसे चेक कर सकते हैं, इसके लिए आपको बैक जाना होगा और इसी पोर्टल पर आपको एक ग्रेड कार्ड का सेक्शन देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इस पर आपको टैप करना पड़ेगा। तो जैसे ही आप ग्रेड कार्ड पर टैप कीजिएगा तो आप इग्नू के ग्रेड कार्ड के पोर्टल पर आ जाइएगा। तो यहाँ पे B C A, M C A, M P और एम पी बी है और पी जी डी सी है तो पहले लिंक पर, बी डी पी है तो दूसरे लिंक पर और अदर प्रोग्राम है तो तीसरे लिंक पर। हम आपको बी सी एम सी के लिए बताते हैं तो हम पहले लिंक पर आपको टैप करते हैं। जैसे ही आप पहले लिंक पर टैप कीजिएगा तो आपके सामने प्रोग्राम सिलेक्ट और आपका एनरोलमेंट नंबर सिलेक्ट करने के लिए बोलेगा। उन दोनों को सिलेक्ट करने के बाद आपको अपना स्टेटस देखने के लिए मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल हम आपको एक स्टूडेंट का दिखाते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इग्नू ने 22 अक्टूबर तक 22 अक्टूबर तक स्टेटस को अपडेट कर लिया, तो आप लोग चेक कर लीजिए। चलिए अब बात करते हैं हम उन स्टूडेंट के बारे में जिनका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो रहा है और 45 डेज से ज़्यादा हो गया है, तो उनको कुछ नहीं करना है। देखिए ये आपके री एवोल्यूशन सेंटर की लिस्ट है, ठीक है, और यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी दिया है। तो आप इस पर कॉन्टैक्ट करके और ईमेल करके आप अपने रिजल्ट का स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका रिजल्ट का स्टेटस कहाँ तक गया है। तो आप इसमें ईमेल करके जान लीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए उन स्टूडेंट को जिनको इनके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Till then see you soon.